दोस्तों, ठंड से आप सभी लोग इस वक्त वाकिफ होंगे, क्या आलम है ठंड का और किस तरह से आज बैठते हैं तो उठने का मन नहीं करता है और अगर उठ जाते हैं तो बैठने का मन नहीं करता है। यानी कुल मिलाकर आप ये मान लीजिए कि हांड कपाने वाली ठंड हो रही है जिससे हर कोई गुजर रहा है। अब ऐसे में अगर कोई आपको आपके घर से बेघर कर दे और ये कह दे कि आपका घर अतिक्रमण से बनाया गया है, अब आपको आपके घर में ही रहने का कोई अधिकार नहीं है, तो आप क्या करेंगे? उस शख्स पर क्या गुजरेगी जिससे ये कहा जाएगा? छोटे-छोटे बच्चे अगर इसमें शामिल हों और उनको ये कह दिया जाए, स्कूल का बस्ता वो लेकर के जा रहे हैं और उनसे कह दिया जाए कि आप अपने घर में नहीं जा सकते हैं, और बच्चे स्कूल जाने के बजाय सड़कों पर उतरकर प्रदर्शन करने लगे और ये कहने लगे कि पहले हमारे घर को आप बनाइए, उसके बाद हमारे घर को उजाड़िए जो आप उजाड़ने जा रहे हैं। अब आप सोच रहे होंगे हम ये सब क्यों कह रहे हैं। दरअसल उत्तराखंड के हल्द्वानी से एक खबर ऐसी ही सामने आई है जिससे हम आपको रूबरू करवा रहे हैं। हर, आ, BJP की सरकार है उत्तराखंड में और इस वक्त जो आलम वहां पर है, वहां पर 4000 से ज्यादा जो लोग हैं इस वक्त सड़कों पर उतरे हुए हैं। सड़कों पर इसलिए उतरे हैं क्योंकि उनके घरों से उनको बेघर कर दिया गया है। और ऐसी कपकपाती ठंड में जब इंसान का मुंह जमने लग जाता है और उत्तराखंड का आलम क्या होगा वो आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं। ऐसे में 4000 से ज्यादा परिवार सड़कों पर उतरकर प्रदर्शन कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हमारे आशियानों को ना उजाड़िए। अब खबर पर एक नजर डाल लेते हैं। जनज्वार की तरफ से इस पूरी खबर को छापा गया है और इसमें जो तस्वीरें दिखाई गई हैं, वाकई आप एक एक तस्वीर हम आपको दिखाएंगे। तस्वीरों को देखकर आपका दिल बिल्कुल पसीजने वाला, जो नहीं भी पसीजता है ना, वो भी पसीज जाएगा। छोटे छोटे मासूम बच्चे हैं, पहली तस्वीर हम वही आपको दिखाएंगे। स्कूल की यूनिफॉर्म पहने हुए हैं और हाथ में इन्होंने जो पोस्टर ले रखा है वो वाकई आंखों में आंसू आ जाएंगे आपको कि छोटे बच्चों को घर से इनके भविष्य का क्या होगा, इन पर क्या असर पड़ेगा। पढ़ाई तो छूटेगी छूटेगी, लेकिन उनका मानसिक संतुलन कैसे बिगड़ेगा, ये देखने वाली बात है। और इसमें सरकार का भी बहुत ज्यादा अहम रोल होता है। सरकार चाहे तो कुछ भी कर सकती है और सरकार चाहे तो 4000 से ज्यादा लोगों को सड़कों पर ला सकती है। खबर दरअसल ये है कि High Court के आशियाना उजाड़े जाने के फैसले के विरोध में ठिठुरती ठंड में सड़कों पर उतरे हजारों लोग। उत्तराखंड के हल्द्वानी में होगा इतिहास का सबसे बड़ा विस्थापन, यानी एक जगह से हटा देना लोगों को। और जो तस्वीर में लिखा है उसमें है, पहले हमें बसाओ फिर उजाड़ो, इस चीज की अपील की जा रही है। और तस्वीर वाकई दिल दहला देने वाली है, जिसमें महिला है वो रो रही है, बच्चों के चेहरों पर जो मायूसी है वो बहुत कुछ कह रही है। वो चीख चीख कर सरकार से और प्रशासन से ये गुहार लगा रही है कि हमें, हमारे जो आशियाने हैं, जिनको जिंदगी भर की जो जमा पूंजी है उससे तैयार किया जाता है और एक शख्स अपना घर बनाने में अपनी पूरी कमाई लगा देता है, लेकिन उसको उजाड़ने में जरा सा भी सोचा नहीं जा रहा है, तो वो मायूसी और वो सवाल चेहरों पर झलक रहे हैं। और एक तस्वीर है, वो भी आप देखिए। इस तस्वीर को, इस तस्वीर में भी आपको बहुत कुछ देखने को मिलेगा। इसमें इतनी ज्यादा ठंड है, कपकपाने वाली ठंड है और लोग सड़कों पर, बीच सड़क पर बैठे हुए हैं बिना किसी अलाव के, बिना किसी आग के, और अपनी मांगों को रख रहे हैं। हमारे बुजुर्ग माँ बाप कहाँ जाएंगे? एक शख्स हैं, इन्होंने पोस्टर हाथ में ले रखा है और कह रहे हैं कि हमारे जो बुजुर्ग माँ बाप हैं वो कहाँ जाएंगे, आप हमें निकाल देंगे, हम तो कहीं अपना कर लेंगे गुजारा, लेकिन इतनी ठंड में हम उन्हें लेकर कहाँ जाएंगे, यानी अगर उन्हें खुदा ना खास्ता कुछ हो जाएगा तो उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा। अब ये पूरा मामला दरअसल जो High Court की तरफ से दिया गया है उसमें कहा क्या गया है और किस तरीके से ये पूरा ध्वस्तीकरण का मामला सामने आया है, जिसके आदेश दिए गए हैं वो आपको बता देते हैं। लिखा गया है, High Court के वनभूलपुरा गफूर बस्ती में रेलवे की उनतीस एकड़ जमीन पर किए गए अतिक्रमण को, जो अतिक्रमण बताया जा रहा है, उसको ध्वस्तीकरण करने के आदेश दे दिए गए हैं। और इस जगह पर करीब चार हजार तीन सौ पैंसठ परिवार रहते हैं, जिसमें इसमें अतिक्रमणकारी लिखा गया है। अतिक्रमण हटाए जाने की कवायद के बीच प्रशासन की ओर से अट्ठाईस दिसंबर यानी बुधवार के दिन ही इस क्षेत्र में मुनादी किए जाने और हदबंदी के पिलर चिन्हित करने के लिए तय किया गया। और जैसे ही ये पूरा आदेश सामने आया तो लोगों ने अपने आशियानों को बचाने के लिए सत्याग्रह शुरू कर दिया। और ऐसे सत्याग्रह पहली बार नहीं हो रहे हैं, पहले भी सत्याग्रह हो चुके हैं। कभी पेड़ बचाने के लिए सत्याग्रह किया जाता है तो कभी खुद के घर बचाने के लिए सत्याग्रह किया जाता है। एक और तस्वीर है आपकी स्क्रीन पर ही है, देखिए लिखा है ये संपत्ति हमारी है, रेलवे की नहीं। दरअसल ये पूरा जो दावा है वो रेलवे की तरफ से किया गया कि ये संपत्ति उनकी है और इन लोगों ने अतिक्रमण कर रखा है। और हल्द्वानी में ये जो ऐतिहासिक विरोध हुआ है ये अब काफी ज्यादा सुर्खियों में है, क्योंकि मेन बात यहाँ पर इसलिए भी है क्योंकि लोगों का जो कहना है वो ये है कि उनके पास रजिस्ट्री मौजूद है, उनके पास जमीन की रजिस्ट्री है जिसमें गवाह के रूप में कई लोगों के हस्ताक्षर भी हैं, तो आखिर उन सारी चीजों को जो लीगल प्रोसेस है उसको नजरअंदाज कैसे किया जा सकता है? क्या रजिस्ट्री की जो जमीन की अमूमन आप लोग भी करवाते होंगे, हम सबका अगर घर है तो उसकी रजिस्ट्री है, तो क्या उस रजिस्ट्री की यहाँ पर कोई वैल्यू नहीं है? क्या कोर्ट ने उन रजिस्ट्रियों को देखा नहीं, या फिर ये जो रजिस्ट्रियां हैं वो कोर्ट में पेश नहीं की गई? ये सवाल भी यहाँ पर है, क्योंकि लोग यही कह रहे हैं कि अगर हम जमा पूंजी अपनी लगा रहे हैं, रजिस्ट्री हमें मिल रही है और हम ये यकीन कर ले रहे हैं कि हमारा ये मकान हो गया है और कुछ दिन के बाद कोई आएगा उस पर दावा कर देगा कि नहीं ये सरकारी जमीन है, तो क्या हमारे घरों से हमें ही बेघर कर दिया जाएगा, हमारे घरों से निकाल दिया जाएगा? ये भी जो है सवाल लोगों की तरफ से किया जा रहा है। एक और तस्वीर है, इसमें लिखा है हमारे घर मत उजाड़ो, और बहुत सारे जो पोस्टर्स हैं वो लिखे हुए हैं। पुलिस प्रशासन ने बैरिकेडिंग कर रखी है और कई लोग जो हैं वो तो कह रहे हैं कि हम उन्नीस सौ चौरासी से यहाँ पर चाय की दुकान चला रहे हैं। चौहत्तर साल के एक अकबर हुसैन है, वो बोल रहे हैं और हमारा जन्म यहीं पर हुआ है, हम यहीं पर पले बड़े हुए हैं, जमीन का पट्टा हमारा यहीं हुआ, हमारे दादा बाप सब यहीं पर रहे हुए हैं, लेकिन फिर भी हम लोगों को हमारे घरों से बेघर करना वाकई बहुत ज्यादा हास्यास्पद है। और उन सभी लोगों के लिए इतना ज्यादा बुरा लग रहा है जो लोग अभी सड़कों पर रहकर प्रदर्शन कर रहे हैं इस ठंड में। पुलिस अधिकारियों का कहना है कि सीमांकन का काम High Court के आदेश के बाद शुरू किया गया है। अगर जनता विरोध करेगी तो पुलिस को सख्ती भी दिखानी पड़ेगी। दूसरी तरफ विरोध के बाद भी प्रशासन की टीम ने रेलवे स्टेशन पहुंचकर सीमांकन का काम शुरू कर दिया है। इतना ही नहीं, डीएम ने असलहा जितने भी हैं यानी जो शस्त्र थे उनको जमा कराने का आदेश भी दे दिया है और अतिक्रमण की जद में परीक्षा केंद्र भी बने हुए हैं, ये भी बताया गया है। जिला प्रशासन कोर्ट के आदेश के बाद जिस अतिक्रमण को हटाने के लिए हर दिन एक एक कदम आगे बढ़ रहा है, उसी बन भूलपुरा क्षेत्र में अतिक्रमण की जद में आ रहे कई स्कूलों को पटवारी लेखपाल की भर्ती का परीक्षा केंद्र भी बनाया गया है। और अट्ठावन इंटर कॉलेजेस जो हैं उनमें यह बताया गया है कि लेखपाल पटवारी की भर्ती परीक्षा आयोजित की जाएगी। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि शिक्षा का जो मंदिर बना हुआ है वो भी बताया जा रहा है कि अतिक्रमण करके बनाया गया है। अब स्कूल बनेगा तो उसका एक लीगल प्रोसेस होता है, स्कूल बिना सरकार की परमिशन के नहीं बनता है। सरकार जब तक नहीं चाहेगी तब तक स्कूल कोई नहीं बना सकता है। हर एक लीगल प्रोसेस होने के बावजूद भी अब उस पूरे स्कूल को सीधा ये बोला जा रहा है कि ये अतिक्रमण करके बनाया गया है, तो चीजें समझ से परे नजर आ रही हैं। और ये भी कहा गया है कि एक हफ्ते का वक्त है आप लोगों के पास, आप अपनी पूरी जो जमीनें हैं उनको छोड़ दीजिए और खाली कराए जाने का, तोड़ने का जो आदेश है वो दे दिया गया है। भाकपा माले के पीड़ितों के साथ हैं, मतलब जो लोगों का सपोर्ट है बाकी लोगों का वो इन लोगों को मिल रहा है। भाकपा माले नैनीताल जिला सचिव डॉक्टर कैलाश पांडे ने कहा है कि ये तथ्यों को दरकिनार कर एक तरफा कार्रवाई की जा रही है जिसे बंद होना चाहिए। रेलवे के पास जमीन के कागज नहीं है, लेकिन रेलवे के बहाने अल्पसंख्यक बहुल भनभूलपुरा को उजाड़ने का खेल जारी है, ये खेल बंद हो। यदि रेलवे को जमीन देना इतना जरूरी है तो भाजपा की धामी सरकार को उजाड़ने से पहले हर हाल में गरीबों के पुनर्वास की व्यवस्था करनी चाहिए। ये जो जो महासचिव हैं इनकी तरफ से जो ये कहा गया है बिल्कुल तथ्यात्मक बात कही गई है। और ये कहा गया है कि जब सारे सबूत हमारे पास हैं, यानी जो लोग प्रदर्शन कर रहे हैं उनके पास हैं और रेलवे के पास कागज तक नहीं है जमीन के, तो आखिर कोर्ट ने जो फैसला दिया है वो रेलवे के पक्ष में कैसे दे दिया? कैसे उन 4000 लोगों की जिंदगियों का फैसला करने से पीछे रह गए, जिसमें अब लोग प्रदर्शन कर रहे हैं। और साफ-साफ ये कहा जा रहा है कि अगर इतना ही ज्यादा जरूरी है जमीन देना रेलवे को, तो धामी सरकार को पहले इन 4000 से ज्यादा लोग जो सड़क पर हैं, जिनके घर आप तुड़वाएंगे, उनको खाली करवाएंगे, उनको रहने की व्यवस्था आप पहले करवा दीजिए, उसके बाद आप तुड़वाइए। आप रेलवे को जमीन दीजिए, आप पार्क के लिए जमीन दीजिए, आप स्कूल के लिए जमीन दीजिए, कौन मना कर रहा है आपको? सरकार आपकी है, आपको जो करना है करिए, लेकिन ऐसे लोगों को सड़क पर लाकर छोड़ने से आप ही की सरकार पर इफेक्ट पड़ेगा, आपकी सरकार पर सवाल उठेंगे। और BJP की सरकार है तो जाहिर तौर पर सरकार की जिम्मेदारी भी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है कि आपकी प्रजा आपसे कितना ज्यादा खुश है। अभी हाल ही में जिस तरीके से ये प्रदर्शन शुरू हुआ है, अब सरकार इस पर क्या एक्शन लेती है, क्या ये जो साढ़े चार हजार के करीब लोग सड़कों पर उतरे हुए हैं, इन लोगों को इनके आशियाने वापस मिलेंगे, या फिर धामी सरकार इन लोगों के लिए नए आशियाने बनाकर इन छोटे-छोटे बच्चों का भविष्य सुधारने का काम करेगी, एक अच्छे कदम की तरफ आगे बढ़ा जाएगा, ये वाकई देखने वाली बात होगी। इस पूरी रिपोर्ट को लेकर और इस फैसले पर आपकी राय क्या है, कमेंट सेक्शन में हमसे साझा जरूर करिएगा। बाकी अपडेट के लिए Nation 360 के साथ बने रहिए।